Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने इस चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं एलटी कमीशन के प्रश्न पत्र को। इससे पहले हमने इसके बहुत से पार्ट्स को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो। उनका लिंक आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगा, या तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर भी इसका लिंक आपको प्रदान कर दिया जाएगा। ठीक है, इससे पहले हमने इसके लिटरेचर सेक्शन को देखा था। अब हम देखेंगे ग्रामर और बाकी प्रश्नों को। ठीक है ना, यहाँ पर उन्हीं प्रश्नों को डिस्कस करूँगा जिन पे मुझे पूरा लगता है कि सही प्रश्न है। अगर उन पे डाउट लगता है तो उन्हें स्किप कर दूंगा, नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा, उनमें उसके सही उत्तर आपको बता दूंगा। ठीक है, तो इस वीडियो से पहले मैंने एक आपसे प्रश्न डिस्कस करा था जो पहले पार्ट में, तो वहाँ पर कौन सा प्रश्न था, प्रश्न संख्या, हाँ ये है प्रश्न संख्या तेरह। इसमें मैंने आपको बताया था कि जो माधव हम परिणाम निराशा पंक्ति है किसकी है, तो जल्दबाजी में मैंने आपको सूरदास बता दिया था दोस्तों। सूरदास नहीं होगा, इसका हो जाएगा विद्यापति, पर यहाँ पर कहीं भी विद्यापति नहीं दिया है, तो इसमें थोड़ा सा डाउट रखते हैं क्या होगा इसका उत्तर। ठीक है, अगला प्रश्न है यहाँ पर देखते हैं कहाँ तक छोड़े थे हमने, हमने किए थे इकतीस तक। ठीक है, अब करेंगे बत्तीस से। तो प्रश्न संख्या है बत्तीस, सेना सभा किस तरह की संज्ञा है। जो सेना और सभा है यहाँ पर बताना है हमें, यहाँ पर किस प्रकार की संज्ञाएं दी हुई हैं। तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा समूहवाचक संज्ञाएं होंगी, यहाँ पर बी सही विकल्प हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा पेन का रंग चेंज कर देते हैं, हाँ ये ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं किस वाक्य में कर्म कारक का चिन्ह आएगा। तो यहाँ पर जो तैंतीस होगा इसका सही विकल्प हो जाएगा ए, मोहन को जाने दो। हाँ, अगर आपको लगता है कि किसी प्रश्न पे गलत उत्तर दिया गया है तो आप अवश्य बताइएगा, हम उसमें संशोधन करने की कोशिश करेंगे। अगला प्रश्न है यहाँ पर थर्टी फोर, इसमें पूछा गया है अनिश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो ये हो जाएगा उन्हें कुछ दो। अगला प्रश्न है यहाँ पर पैंतीस, इसमें पूछा गया है मुख्य क्रिया और सहायक क्रियाएं ये दोनों किस क्रिया के अंतर्गत आती हैं। तो थर्टी फाइव का सही विकल्प यहाँ पर हो जाएगा संयुक्त, सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर पैंतीस, इसमें पूछा पैंतीस नहीं पैंतीस तो हो गया छत्तीस, पूजा से पहले किस तरह का संबंध बोधक है। पूजा से पहले किस तरह का संबंध बोधक है, तो यहाँ पर जो छत्तीस का सही विकल्प हो जाएगा तो वो होगा अनुबद्ध, अनुबद्ध बोधक सही विकल्प हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है सैंतीस, इसमें पूछा गया है व्योम का समानार्थी शब्द है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा सैंतीस का तो वो हो जाएगा अंबर।
सैंतीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं अठतीस, जो मांस नहीं खाता इसके लिए एक शब्द क्या होगा? ये हो जाएगा निरामिष। तो डी यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा अठतीस का। अगला प्रश्न देखते हैं उनतालीस, खिचड़ी किस प्रकार का शब्द है? तो जो खिचड़ी होगा ये देशज शब्द हो जाएगा, यहाँ पर सही विकल्प सी हो जाएगा। हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं चालीस, किस समास में समस्त पद का प्रयोग क्रिया विशेषण के रूप में होता है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, डी सही विकल्प हो जाएगा चालीस का। अगला प्रश्न है इकतालीस, इसमें पूछा गया है अष्टाध्यायी का विग्रह क्या होगा? क्या है अष्टाध्यायी का विग्रह पूछा गया है, तो यहाँ पर इकतालीस का सही विकल्प हो जाएगा बी, आठ अध्यायों का समाहार। मेरे अकॉर्डिंग तो मुझे ये भी सही लग रहा है, बाकी देखते हैं क्या होगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है बयालीस, इसमें पूछा गया है अतिवृष्टि में उपसर्ग कहाँ है? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा ए, अति। बयालीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। थ्री, इसमें पूछा गया है जिस तरह से संदेश प्रेषक से प्रापक तक पहुंचता है क्या है? जैसे सेंडर टू रिसीवर तक पहुंचता है उसे क्या कहते हैं? तो उसके बीच को मतलब यहाँ पर आपका सेंडर होगा और यहाँ पर रिसीवर होगा, तो जब मैसेज यहाँ से यहाँ तक डिलीवर होगा तो बीच के इसको क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं माध्यम। मान लीजिए आप फ़ोन से कोई बात कर रहे हो या कुछ पत्र भेज रहे हो तो बीच के इसको कहा जाता है माध्यम। ठीक है, फोर्टी थ्री का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फोर, जनसंचार संप्रेषण से क्या अभिप्राय है? तो ये प्रश्न बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है, तो चलिए मैं अपने अनुसार इसका सही उत्तर आपको देने के लिए बता देता हूँ। यहाँ होगा जनता के लिए संप्रेषण, ठीक है ना। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर सही विकल्प बी होना चाहिए फोर्टी फोर का। आगे है दीवार समाचार पत्रों का प्रारंभ कहाँ हुआ था? तो जो दीवार समाचार पत्रों का प्रारंभ माना जाता है, वैसे तो इसका प्रारंभ माना जाता है रूस में, पर विकल्प में ऐसा कहीं भी रूस का जिक्र नहीं किया गया है, इसलिए हम यहाँ पर इसको स्किप कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, भारत में टीवी कार्यक्रम कब से प्रारंभ हुआ था? तो जो भारत में टीवी का प्रारंभ किया गया था तो ये हुआ था आपका आरंभ था नाइनटीन फिफ्टी नाइन में, पर यह भी विकल्प में कहीं नहीं दिया गया है। तो जहाँ तक मुझे लगता है कि जो विकल्प ए है इसको यहाँ पर सही मान सकते हैं, बाकी देखिए ऑफिशियल आंसर की में क्या होगा।
अगला प्रश्न है फोर्टी सेवन, इसको छोड़ देते हैं, इसका मुझे कंफर्म उत्तर आता नहीं है, ना ही इसमें कोई गैस लगा सकता हूँ मैं। अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट, फोर्टी एट का देखते हैं क्या होगा। रचनात्मक साहित्य में भाव, कल्पना और बुद्धि के अतिरिक्त चौथा तत्व कौन सा होगा? तो दोस्तों ये जो प्रश्न है ना, मैंने आपको पिछले कल ही ये वाला प्रश्न करवाया था, पता नहीं कितने बच्चों ने ढंग से वो वीडियो देखी थी या नहीं भी देखी थी। अगर आपने देखी होगी तो आपको इसका अवश्य लाभ मिलना था, अगर नहीं देखी होगी तो आपकी वो किस्मत होगी। तो देखते हैं, रचनात्मक साहित्य में भाव, कल्पना, बुद्धि और चौथा जो तत्व था वो था शैली। जिसने भी एक किया होगा तो सही उत्तर हो जाएगा इसका। तो चलिए आपको मैं जो पिछली वीडियो थी उसका जो स्क्रीनशॉट लिया है मैंने आपको दिखा देता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर है ये, ये जो है साहित्य के चार तत्व कह सकते हैं इसको। इसमें पहला आता है भाव, दूसरा कल्पना, तीसरा बुद्धि और चौथे थी शैली। अगर पिछले कल आपने ये वीडियो देखी होती तो इसका आपको अवश्य लाभ मिलना था। तो चलिए जाते हैं वीडियो की तरफ अपनी। आगे है प्रश्न उनचास, इसका मुझे कंफर्म उत्तर नहीं आता है, इसको छोड़ देते हैं। फिर है पचास, जहाँ उपमेय का उपमान पर आरोप किया जाता है वहाँ पर कौन सा अलंकार होता है? तो यहाँ पचास का सही विकल्प हो जाएगा रूपक, बी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है इक्यावन, इसमें पूछा गया है किस छंद में पहले और तीसरे चरण में तेरह और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो इक्यावन का सही विकल्प बी हो जाएगा, जिस जिसने दोहा किया है उसका सही उत्तर हो जाएगा ये वाला। अगला प्रश्न है बावन, घनाक्षरी कविता में इकतीस वर्ण होते हैं, यति कितने पर रहती है? यति का मतलब होता है विराम, कितने चरण पर रहती है ये? तो यहाँ पर बावन का सही विकल्प हो जाएगा ए, सोलह और पंद्रह पे। अगला प्रश्न है तिरपन, मनुष्य के मन में स्थायी रूप से रहने वाले और उत्तेजना पाकर जागने वाले भाव को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर जो तिरपन का सही विकल्प हो जाएगा तो ये कहा जाता है इन्हें स्थायी भाव। ए का सही विकल्प ए हो जाएगा, मतलब तिरेपन का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर श्रृंगार का स्थायी भाव क्या होगा? तो यहाँ पर जो श्रृंगार का स्थायी भाव हो जाएगा तो वो हो जाएगा रति, सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है पचपन, इसमें पूछा गया है भारतीय दृष्टि से महाकाव्य में कम से कम कितने सर्ग होने चाहिए? तो पचपन का सही विकल्प हो जाएगा आठ, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला प्रश्न है छप्पन, इसमें पूछा गया है पूर्वापर संबंध जिस काव्य में अपेक्षित नहीं उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा छप्पन का तो वो हो जाएगा मुक्तक काव्य।
अगला है 57, लक्षणा शब्द शक्ति के कितने भेद हैं? तो 57 का सही विकल्प हो जाएगा दो। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 58, इसमें पूछा गया है पत्रकारिता तो अभिव्यक्ति की गहन साधना है जिससे वैचारिक क्रांति संभव है, किसकी उक्ति है ये वाली? तो यहाँ पर जहाँ तक मुझे लगता है आप एलिमिनेट मेथड से इसे यूज़ कर सकते थे, पहले आपको एलिमिनेट करना था। तो महावीर प्रसाद द्विवेदी इसका नहीं होगा, रामचंद्र वर्मा ये हो सकता है, और जो भोलानाथ तिवारी ये भी नहीं होगा। मुझे जहाँ तक लगता है सही विकल्प ए होना चाहिए, अर्जुन तिवारी का ये कथन होना चाहिए। बाकी जब तक ऑफिशियल आंसर की नहीं आती तब तक हम इसे पेंडिंग ही रखेंगे। अगर आपने ए या बी में से कोई किया होगा तो आप इसे सही मान सकते हैं, अगर सी या डी में से किया होगा तो आप इसे गलत मानिए, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है 59, जर्मनी के गुटेनबर्ग ने छापेखाने का आविष्कार कब किया था? जर्मनी के गुटेनबर्ग ने छापेखाने का आविष्कार किया था 1453 में। 59 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 60, इसमें पूछा गया है भारत में किसी भारतीय भाषा में छपने वाला पहला पत्र कौन सा होगा? तो जिस अंदाजे से ये प्रश्न कहा गया है, भारत में किसी भार, भारतीय भाषा में छपने वाला पहला पत्र कौन सा होगा, तो वहाँ पर तो मुझे सीधे सीधे इसका सही उत्तर ये लग रहा है कि उदंत मार्तंड हो जाएगा। बाकी इसका भी ऑफिशियल आंसर की में देखते हैं क्या उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है 61, हिंदी समाचार पत्रों के पाठकों की संख्या लगभग कितनी है? कुछ कह नहीं सकते, इसको छोड़ देते हैं। अगला प्रश्न है 62, भारत में पहली फिल्म पत्रिका किसे माना जाता है? तो ये भी प्रश्न बड़ा गजब का था। भारत में पहली फिल्म पत्रिका माना पत्रिका माना जाता है मंच को। ये कहाँ से प्रकाशित होती थी? इंदौर से। जिस जिसने इसका ए किया है तो वो डेफिनेटली सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 62, 63, इसमें पूछा गया है मूक बधिरों की भाषा किस तरह की भाषा है? मौखिक तो ये हो नहीं सकती, बाकी लिखित या अवाचिक, अवाचिक हम इसे कह सकते हैं। सी सही विकल्प हो सकता है यहाँ पर। अगला प्रश्न है 64, अखबार फारसी के किस शब्द का बहुवचन है? ये छोड़ देते हैं, इसका नहीं पता है मुझे। आगे है 65, इसमें पूछा गया है व्यंग्यात्मक लेखन का मूल उद्देश्य क्या होता है? जो व्यंग्यात्मक लेख होते हैं इनका कई प्रकार का उद्देश्य हम मान सकते हैं, पर जो जहाँ तक प्रश्न विकल्पों के अनुसार सही होना चाहिए तो हंसाना भी हो सकता है, पर मुख्यतः यहाँ पर सुधारना होगा। मान लीजिए भारतेंदु जी ने कई व्यंग्यात्मक लेख लिखे हैं, हरि जो हरिशंकर परसाई थे उन्होंने भी कई तरह के व्यंग्यात्मक रचनाएं रची है। तो उन रचनाओं के माध्यम से इनका कहना था कि हमें समाज का सुधार करना है, तो यहाँ पर सही विकल्प भी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 66, इसमें पूछा गया है रामचरितमानस कितने वर्ष की सतत साधना से लिखा गया था? तो यहाँ पर छियासठ का सही विकल्प भी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो यहाँ पर जो पहला देखते हैं रामचरितमानस तुलसीदास, विनय पत्रिका तुलसीदास, गीतावली तुलसीदास और जो मानस का हंस है ये सूरदास नहीं होगा, तुलसीदास ही यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अरस्तु विरचित ग्रंथ निम्न में से कौन सा है? तो यहाँ पर सिक्सटी एट का सही विकल्प हो जाएगा पोइटिक्स। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सिक्सटी नाइन, नव प्लेटोवाद का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो जहाँ तक मुझे लगता है इसमें होना चाहिए प्लेटो, बाकी डी भी हो सकता है पर मुझे बी लगता है। बाकी देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या होता है इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन है बीडा कैसिल और टैसो किस देश के साहित्यकार थे? तो ये थे आपके इटली के। सेवेंटी का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये है सेवेंटी वन, इसमें पूछा गया है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने बिंबवाद का प्रवर्तक किसे माना है? तो ये माना था एफ एस फ्लिंट को। ठीक है, सी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ससियूर, श्केलोबस्की और रोमन याकोबसन किस साहित्य धारा से जुड़े हुए थे? तो ये थे आपके रूपवाद से जुड़े हुए। यहाँ पर सी सही विकल्प हो जाएगा था यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों, कल की जो वीडियो थी वहाँ पर मैंने आपको सुकरात के बारे में भी बताया था, पर ये नहीं बताया था कि सुकरात के पिता का क्या नाम होगा। तो देखिए प्रश्न क्या गजब का डाला है, सुकरात के पिता के बारे में पूछा है, तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। सुकरात के शिष्य का नाम था प्लेटो, प्लेटो के शिष्य का नाम था अरस्तु और अरस्तु के शिष्य का नाम था सिकंद, महान जो सिकंदर थे वो था उनके शिष्य। ठीक है ना। सुकरात के पिता के बारे में मैंने आपको आज तक नहीं बताया है, तो डी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, आलोचक बूचर के अनुसार अनुकरण का अर्थ क्या है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा सादृश्य विधान नहीं, जैसा वह देखता है, बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, इसमें पूछा गया है लोंजाइनस के अनुसार औदात्य रचना के किस तत्व में है? लोंजाइनस के अनुसार औदात्य रचना के किस तत्व में है? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर विषय वस्तु और शिल्प दोनों में, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स, वर्ड्सवर्थ काव्य में कैसे लोगों का चित्रण करना चाहता था? तो ये था हम्बल या सामान्य लोगों का चित्रण वह अपने काव्य में चाहते थे। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर सेवेंटी सेवन, कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ ने किस काव्यधारा को स्थापित किया था? तो जहाँ तक मुझे लगता है सही विकल्प ए होना चाहिए, पर हम इसे पेंडिंग रखते हैं सेवेंटी सेवन को।
अगला प्रश्न है यहाँ पर एट्टी, इसमें पूछा गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक किस विषय को लिया गया है? तो ये लिया गया है हिंदी राजभाषा के रूप में, बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रथम राजभाषा आयोग की नियुक्ति कब हुई थी? तो ये हुई थी उन्नीस सौ पचपन में, सी सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है 82, इसमें पूछा गया है सर्जनात्मक भाषा कैसी होती है? तो जो सर्जनात्मक भाषा होती है तो ये होती है आपकी मानक, मानक हम इसे कह सकते हैं, पर इसे भी पेंडिंग में रख देते हैं।
अगला क्वेश्चन है यहाँ
यहाँ पर 89, इसमें पूछा गया है अंग अंग मुस्कुराना का क्या अर्थ होता है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा 89 का, तो वो हो जाएगा बहुत प्रसन्न होना, तो डी सही विकल्प हो जाएगा। आगे है 90, चांदी का जूता मारना का क्या अर्थ होता है? तो ये होता है रिश्वत देना, 90 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला है 91, धोती ढीली होना का अर्थ क्या होगा? तो ये हो जाएगा डर जाना, 91 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आकाश का पुष्प का अर्थ होगा, तो 92 का सही विकल्प हो जाएगा असंभव वस्तु, 92 का बी हो जाएगा। आगे 93 से 100 तक हैं पारिभाषिक शब्द, तो चलिए देखते हैं। पूछा गया है रिकॉर्ड ऑफ सर्विस, इसका क्या होगा पारिभाषिक शब्द 93 का? तो ये हो जाएगा सेवा विलेख, ए सही विकल्प हो जाएगा, जिस इसने ए किया है तो सही हो जाएगा। आगे है 94 का जो पारिभाषिक शब्द बताना है, तो बताइए क्या होगा? तो ये होगा अनिवार्य भर्ती। 95 का बताना है क्या हो जाएगा, तो 95 का हो जाएगा आपका सी अधिपत्र। आगे है 96, इसका बताना है रिमाइंडर का क्या होगा रिमाइंडर का, तो ये हो जाएगा आपका अनुस्मारक बी। आगे है बी टू का बताना है क्या होगा ये, तो ये हो जाएगा सी निषेधाधिकार। आगे है आपका 98, तो 98 का क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पुनरावलोकन, डी सही विकल्प हो जाएगा। आगे जो 99 है एडजॉर्नमेंट, इसका बताना है क्या होगा, तो ये हो जाएगा स्थगन करना, ए। आगे है 100, इसमें पूछा गया है पासपोर्ट का बताइए क्या होगा, तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा पारपत्र।